अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप Dubai में रहते हो, Dubai के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में दोस्तों मैं आप आपको बताने वाला हूं कि यदि आप Dubai में रहते हो तो आपको Gratuity कितनी मिलती है। Gratuity मतलब बोनस, आप इसे इसे आसान भाषा में समझाऊं तो उसे बोनस कहा जाता है कि आपको बोनस कितना मिलेगा। तो साथियों, सभी चीज़ों का अलग अलग नियम होता है, चाहे वो शारजा में रह रहे हो, Dubai में रह रहे हो, Dubai में रह रहे हो या फिर कहीं पे भी आप यूएई के किसी भी शहर में रह रहे हो, तो Gratuity सब जगह आपको मिलती है। पर बहुत सारे भाइयों को इसके बारे में कोई नॉलेज नहीं होता कि वो लोग Gratuity को नहीं ले पाते हैं। तो ये वीडियो मेरे आप देखते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि आपकी Gratuity कितनी होती है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ एक सालों के बारे में, तो दोस्तों एक सालों का ज़्यादा तो प्रोजेक्ट होता नहीं है, यानी Contract जो होता है वो होता है कम से कम दो सालों का ही होता है। जो दो साल का Contract होता है उसी में आपको Gratuity दी जाती है, यानी बोनस आपको दिया जाता है। फिर होता है पाँच सालों का, फिर होता है दस सालों का। तो आप जिसमें जाते हो उसके हिसाब से आपको Gratuity दी जाती है। तो यदि आपका दो सालों का मान लीजिए Contract है, तो आपका यदि आप एक साल ही रहे हो तो आपको दोस्तों दिया जाएगा Gratuity इक्कीस दिनों का, यानी इक्कीस दिनों का सैलरी आपको दिया जाता है। पर मैं आपको बता दूं, यदि आपका दो साल का Contract पीरियड है, यदि आपने एक साल में ही छोड़ने का मन बना लिया है तो आपकी Company जो है वो Gratuity नहीं देगी, क्योंकि आपने Contract को तोड़ा है, तो आपको नहीं मिलेगा वहाँ पे। वहीं आपने दो सालों का Contract को साइन किया है, यदि आपने दो साल वहाँ पे वहाँ कंप्लीट कर लिया है तो आपकी Gratuity यानी बोनस आपका बन जाता है लगभग लगभग बयालीस दिनों का, यानी जितनी सैलरी आपकी मिलती है तो बयालीस दिनों का सैलरी आपको पूरा जोड़ के दिया जाएगा। बाय चांस आपको वो Company जो है, ये एचआर मैनेजर जो भी आपको वहाँ पे है, वो वो आपकी Gratuity देने देना नहीं चाहती है, तो Dubai के लेबर कोर्ट में जाके आप उसका कंप्लेन कर सकते हो। किसी भी कीमत पे Company को Gratuity देना ही पड़ेगा, कोई उनके पास रास्ता नहीं होता है। तो दोस्तों ये हो गया एक सालों का और दो सालों के बारे में मैंने आपको बताया। अब मान लीजिए पाँच सालों का है, तो दोस्तों भाई लोग आप लोग जाहिर सी बात है सोच रहे हो कि पाँच सालों का यदि आप Gratuity ले रहे हो तो इक्कीस इंटू फाइव कर दोगे, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपका हो जाता है वो एक साल का हो जाता है तीस, इसमें पाँच सालों में तीस दिनों का हो जाता है, यानी आपको लगभग three into five, thirty into five कर दिया, यानी लगभग पाँच महीनों की Gratuity आपको दी जाएगी। वहीं आपको दस सालों का यदि आप Contract बेसिस पे काम कर रहे हो तो आपको फिर से पाँच दिन उसमें बढ़ा दीजिए, यानी पैंतीस कर दीजिए, और पैंतीस इंटू टेन जितना होता है वो आपकी Gratuity होगी। तो भाई लोग आप लोग जो भी Dubai में रहते हो या फिर यूएई के किसी भी शहर में रहते हो तो ये Gratuity आप जो Company से ले सकते हो, ये आपका हक बनता है। तो ऐसे ही दोस्तों इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए, यूएई के बारे में जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अपने भाई को सपोर्ट करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।